नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल स्कूल चले में। और आज हम Ncert history class seven के टेंथ चैप्टर को पढ़ेंगे, जिसका नाम है अठारहवीं शताब्दी में नए राजनीतिक गठन। और इस चैप्टर का आज का हमारा थर्ड वीडियो है, थर्ड पार्ट है। तो सबसे पहले हम अपने सेकंड पार्ट को पढ़ लें, अध्याय जो हमारा टेंथ है उसके सेकंड पार्ट को पढ़ लें, ताकि आपको इस नए पार्ट थर्ड को जोड़ने में आसानी हो। तो देखिए, हमने सेकंड वीडियो में जाना हैदराबाद के बारे में, जिसके जो निज़ाम है वो है निज़ाम उल मुल्क आसफ जाह, और ये सात हज़ार जात का दर्जा इन्हें मुग़लों के द्वारा मिला हुआ था। और फिर इन्हें अवध की सूबेदारी भी मिली थी। ये हैदराबाद के निज़ाम थे, लेकिन इन्हें अवध की अवध की सूबेदारी मिली हुई थी। और इन्होंने दक्कन का कार्यभार भी इन्हें सत्रह सौ बीस से बाईस में इन्हें मिला रहता है। और फिर ये बाद में वास्तविक शासक बन जाते हैं। और इनकी एक इच्छा थी, अभिलाषा अभिलाषा थी कि कोरोमंडल तट पर भी नियंत्रण, लेकिन यह पूरी नहीं हो पाई। फिर हमने अवध के बारे में जाना, बुरहान उल मुल्क शहादत खान, यहाँ की ये सूबेदार, दीवानी, फौजदारी इन्हीं के हाथों में रहती है। और इन्हें मुग़लों के द्वारा छः हज़ार जात का दर्जा मिला हुआ था। फिर हमने बंगाल के बारे में जाना, मुर्शिद कुली खान, और इन्हें सात हज़ार जात का दर्जा मिला हुआ था। ये नायब रहते हैं, इन्हें सूबेदार के प्रतिनियुक्त ये रहते हैं। और फिर अलीवर्दी खान जो कि 1740 से सत्रह सौ छप्पन ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहता है। फिर हमने राजपूतों के बारे में जाना, इसमें जोधपुर और अंबर को हमने जाना। जोधपुर में राजा अजीत सिंह, गुज, गुजरात की सूबेदारी इन्हें मिली रहती है। इन्होंने नागौर को जीता, मेहरानगढ़ का किला जोधपुर में है, आप जानते होंगे। चित्र भी हमारा इस चैप्टर का अध्याय में भी काफ़ी सुंदर एक चित्र भी है। फिर हमने अंबर में जाना सवाई राजा जयसिंह को, और यह मालवा के सूबेदार थे। बूंदी पर इन्होंने कब्जा किया, जयपुर को इन्होंने राजधानी बनाया। फिर बाद में इन्हें आगरा की भी सूबेदारी मिलती है। तो इस तरह से हमने जाना अपने बंगाल के बारे में, अवध और हैदराबाद के बारे में। और आज का जो हमारा पॉइंट है, आज का जो हमारा बिंदु है, वो है सिख के बारे में। तो आज का हमारा मुख्य बिंदु है आज़ादी हासिल करना सिख। तो अध्याय आठ में हमने पढ़ा कि सत्रहवीं शताब्दी के दौरान सिख एक राजनीतिक समुदाय के रूप में गठित हो गए और इससे जो पंजाब के जो क्षेत्रीय राज्य था उसका निर्माण को बढ़ावा मिला। गुरु गोविंद सिंह ये दसवें गुरु रहते हैं।
तो गुरु गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की स्थापना से पूर्व और उसके बाद राजपूत और मुग़ल शासकों के खिलाफ कई लड़ाइयाँ ये लड़ते हैं। 1708 में गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हो जाती है और शायद आपको याद हो 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु होती है। तो 1708 में जब गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हो जाती है तो बंदा बहादुर बंदा बहादुर के नेतृत्व में खालसा ने मुग़ल सत्ता के खिलाफ विद्रोह किए और उन्होंने बाबा गुरु नानक और गुरु गोविंद सिंह के नामों के सिक्के सिक्के गढ़वाकर और अपने शासन को सार्वभौम बताया। सतलुज और यमुना नदियों के बीच क्षेत्र में इन्होंने अपने प्रशासन की स्थापना भी की। 1715 में बंदा बहादुर को बंदी बना लिया जाता है और एक साल बाद मतलब 1716 में इन्हें मार दिया जाता है। तो अठारहवीं शताब्दी में कई योग्य नेताओं के नेतृत्व में सिखों ने अपने आप को पहले जत्थों में, बाद में मिसलों में संगठित किया और इन जत्थों और मिसलों की जो संयुक्त सेनाएँ थी उसे दल खालसा कहा गया। तो इन दिनों जो दल खालसा है, बैसाखी और दिवाली के पर्व पर अमृतसर में ये मिलते थे और इन बैठकों में वे सामूहिक निर्णय लिया लिया करते थे, जिन्हें गुरुमता गुरु मतलब गुरुमता का मतलब हुआ गुरु के प्रस्ताव कहा जाता था और इन्होंने राखी व्यवस्था स्थापित की। अब देखिए यहाँ पर काफ़ी सुंदर चित्र है, ये दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का है। तो इन्होंने राखी राखी व्यवस्था इन्होंने आरंभ किया, जिसके अंतर्गत किसानों से उनकी उपज का बीस परसेंट, बीस प्रतिशत कर के रूप में लेकर बदले में उन्हें संरक्षण मतलब सुरक्षा प्रदान किया जाता था। तो गुरु गोविंद सिंह ने खालसा को प्रेरित किया और शासन उनके भाग्य में आ, मतलब होता है राज करेगा खालसा, ठीक है, ऐसा कहा गया। तो अपने सुनियोजित संगठन के कारण खालसा पहले मुगल सूबेदारों के खिलाफ, फिर अहमद शाह अब्दाली के खिलाफ सफल विरोध प्रकट कर सका। अहमद शाह अब्दाली ने, हमने पिछले वीडियो में, फर्स्ट वीडियो में जाना अहमद शाह अब्दाली के आक्रमण के बारे में। तो अहमद शाह अब्दाली ने मुगलों से पंजाब का समृद्ध प्रांत और सरहिंद की सरकार को अपने कब्जे में कर लिया और खालसा ने सत्रह सौ पैंसठ में, सत्रह सौ पैंसठ में अपना सिक्का गढ़कर सार्वभौम शासन की घोषणा की। और यह महत्वपूर्ण है कि सिक्के पर वही शब्द थे जो बंदा बहादुर के समय में खालसा के आदेशों में पाए गए थे।
तो अठारहवीं शताब्दी के जो अंतिम भाग है वहाँ पर सिख इलाके सिंधु से यमुना तक फैले हुए थे। यद्यपि ये विभिन्न शासकों में बटे हुए थे और इनमें से एक शासक थे महाराजा रणजीत सिंह और इन्होंने सिख समूहों में फिर से एकता कायम करके सत्रह सौ निन्यानवे में लाहौर को अपनी राजधानी बनाया। तो ये पूछा जाता है कि महाराजा रणजीत सिंह ने कहाँ पर अपनी राजधानी बनाई, तो आप कहेंगे सत्रह सौ निन्यानवे में लाहौर में। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है, अब देखिए यहाँ पर आप चित्र भी देख रहे हैं, महाराजा रणजीत सिंह की ये तलवार है, उसे दिखाया गया है। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है वो है मराठा के बारे में। हमने सिख के बारे में जाना, राजपूतों के बारे में जाना, अब हमारा पॉइंट है मराठा। तो मराठा राज्य एक अत्यंत शक्तिशाली क्षेत्रीय राज था जो मुगल शासन का लगातार विरोध करके ये उत्पन्न हुए थे। शिवाजी आपने इन्हें जानते हैं और 1627 से 1680 इनका कार्यकाल रहता है। तो इन्होंने शक्तिशाली योद्धा परिवार देशमुख की सहायता से एक अस्थायी राज्य की स्थापना की और अत्यंत गतिशील कृषि कृषक पशुचारक कुनबी कुनबी कहा गया है। मराठों को सेना के मुख्य आधार इन्होंने बनाया और शिवाजी ने प्रायद्वीप में मुगलों को चुनौती देने के लिए इस सैन्य बल का प्रयोग किया। तो शिवाजी की मृत्यु के बाद मराठा राज में प्रभावी शक्ति चित पावन ब्राह्मणों के एक परिवार के हाथों में रही, जो शिवाजी के उत्तराधिकारी के शासनकाल में पेशवा पेशवा के रूप में अपनी सेवाएँ देते रहे। आपने सुना होगा बाजीराव पेशवा के बारे में, तो यहाँ पर उन्हीं पेशवा के बारे में बात हो रही है और पेशवा का प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री के रूप में इन्हें जाना जाता था। तो पूना मराठा राज्य की राजधानी बन जाती है। तो मराठा जो है उनकी राजधानी जो है वो पुणे बन जाती है। तो पेशवाओं के देखरेख में मराठों ने एक अत्यंत सफल सैन्य संगठन का विकास कर लिया और उनकी सफलता का रहस्य यह था कि वे मुगलों के किलाबंद इलाकों से टक्कर नहीं लेते थे। ठीक है, ये मुगलों के किलाबंद इलाकों से टक्कर नहीं लेते थे, बल्कि उनके पास से चुपचाप निकल जाते थे, बिना कुछ हमला किए निकल जाते थे। और ये हमला कहाँ करते थे? तो शहरों कस्बों पर हमला करते थे और मुग़ल सेना से ऐसे मैदानी इलाकों में मुठभेड़ लेते थे जहाँ रसद पाने रसद पाने और कुमक आने के रास्ते आसानी से रोके जा सके। रसद पाने, कुमक का मतलब होता है आप कर सकते हैं जो राशन हुआ है ना, अनाज हुआ, तो आसानी से रोके जा सके।
देखिए 1720 से 1761 के बीच जो मराठा साम्राज्य था वो काफ़ी उनका विस्तार होता है और धीरे धीरे ये काफ़ी सफलतापूर्वक मुग़ल साम्राज्य की सत्ता को क्षति इन्होंने पहुंचाई और 1720 के दशक तक मालवा, गुजरात मुग़लों से छीन लिए गए। और किसने छीना? तो मराठों ने 1720 के दशक तक। तो जब 1730 का दशक आता है तो मराठा नरेश को समस्त दक्कन समस्त दक्कन प्रायद्वीप के अधिपति के रूप में मान्यता मिल जाती है। और साथ ही इस क्षेत्र में चौथ और सरदेशमुखी कर के रूप में वसूलने का अधिकार भी इन्हीं मराठों को मिल जाता है। अब चलिए हम जान लेते हैं ये चौथ और सरदेशमुखी क्या होती है। तो चौथ का मतलब होता है जमींदारों के द्वारा जमींदारों के द्वारा वसूले जाने वाले भू राजस्व का 25 प्रतिशत दक्कन में इनको मराठा वसूलते थे। कहाँ पे? तो दक्कन में। दक्कन में 25 परसेंट मराठा वसूलते थे टैक्स। और सरदेशमुखी का मतलब हुआ दक्कन में ही मुख्य राजस्व संग्रहकर्ता को दिए जाने वाले भू राजस्व का 9 से 10 प्रतिशत हिस्सा। ठीक है, तो सरदेशमुखी का मतलब हुआ, यहाँ पर दक्कन की ही बात हो रही है कि जो राजस्व, जो टैक्स जो इकट्ठा करते थे उन्हें भू राजस्व का 9 से 10 प्रतिशत उनका हिस्सा रहता था। तो ये सरदेशमुखी हुआ। चौथ का मतलब हुआ 25 परसेंट दक्कन में मराठा वसूलते थे। तो देखिए सत्रह सौ सैंतीस में दिल्ली पर धावा बोलने के बाद मराठा प्रभुत्व की जो सीमाएँ थी वो तेज़ी से बढ़ी और वे उत्तर में राजस्थान, पंजाब, पूर्व में बंगाल, उड़ीसा तथा दक्षिण में कर्नाटक और तमिल तेलुगु प्रदेशों तक इनका साम्राज्य फैल जाता है। इन क्षेत्रों को औपचारिक रूप से मराठा साम्राज्य में सम्मिलित नहीं किया गया, मगर मराठा प्रभुसत्ता को स्वीकार करने के तरीके के रूप में उनसे भेंट की रकम ली जाने लगी। ठीक है, तो साम्राज्य के इस विस्तार से उन्हें संसाधनों का भंडार तो मिल गया, लेकिन उसके लिए उन्हें काफ़ी बड़ी कीमत भी चुकानी पड़ी। मराठों के सैन्य अभियानों के कारण अन्य शासक जो थे उनसे खफा हो गए, उनके खिलाफ हो गए और जिसका परिणाम यह हुआ कि जब मराठों को 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई मराठों के साथ हुई और उस समय पे अन्य शासकों में से कोई भी मराठों की सहायता किसी ने नहीं किया। तो यहाँ पर मुख्य बिंदु है कि पानीपत, जबकि हमने इसे पहले ही नोट कर लिया है, पानीपत की तीसरा जो युद्ध होता है वह सत्रह सौ इकसठ में होता है और मराठों मराठों के साथ किया जाता है और इसमें मराठों की हार भी होती है।
तो अंतहीन सैन्य अभियानों के साथ साथ मराठों ने एक प्रभावी प्रशासन व्यवस्था तैयार की। जब किसी इलाके पर एक बार विजय अभियान पूरा हो जाता था तो मराठों का जो शासन था वह सुरक्षित हो जाता था। तो वहाँ स्थानीय परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए धीरे धीरे भू राजस्व की मांग की गई। तो कृषि को प्रोत्साहित किया गया और व्यापार को पुनर्जीवित किया गया और इसमें सिंधिया, गायकवाड़, भोसले जैसे मराठा सरदारों को शक्तिशाली सेनाएँ खड़ी करने के लिए संसाधन मिल सके। तो 1720 के दशक में मला मा जो हमारा मालवा था, मालवा में मराठा अभियानों की उस क्षेत्र में स्थित शहरों के विकास और समृद्धि को कोई हानि नहीं पहुंचाई। उज्जैन सिंधिया के संरक्षण में और इंदौर होलकर के आश्रम में फलता फूलता रहा। ये जो शहर थे वो हर तरह से बड़े और समृद्धशाली थे, है ना। तो वो महत्वपूर्ण वाणिज्यिक और सांस्कृतिक केंद्रों के रूप में कार्य कर रहे थे। तो मराठों के द्वारा नियंत्रित इलाकों में व्यापार के नए मार्ग खुले और चंदेरी चंदेरी आपने सुना होगा, चंदेरी की साड़ियाँ, चंदेरी की सिल्क, है ना। तो यहाँ उसी की बात हो रही है कि चंदेरी के क्षेत्र में उत्पादित रेशमी वस्त्रों को मराठों की राजधानी पूना, मराठों की राजधानी पुणे में नया बाजार मिला और बुरहानपुर बुरहानपुर पहले आगरा और सूरत के बीच की दूरी पर ही अपने व्यापार में संलग्न था, ठीक है। लेकिन अब उसने अपने वाणिज्यिक जो भीतरी क्षेत्र को बढ़ाकर दक्षिण में पुणे और नागपुर को, दक्षिण में पुणे और नागपुर को, पूर्व में लखनऊ और इलाहाबाद को शामिल कर लिया था। देखिए हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है जाटों के बारे में, जाट के बारे में। तो अन्य राज्यों की तरह जाटों ने भी सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में अपनी सत्ता को सुदृढ़ किया, मतलब मजबूत किया। और इसके इसके जो नेता थे चूड़ामन के नेतृत्व में इन्होंने दिल्ली के पश्चिम में स्थित क्षेत्रों पर अपना नियंत्रण कर लिया। 1680 के दशक तक आते आते उनका प्रभुत्व दिल्ली और आगरा के ही दो शाही शहरों के बीच क्षेत्र पर होना इन्होंने शुरू हो गया। तो कुछ अरसों के लिए वे आगरा शहर के अभिरक्षक ही बन गए। जाट जो थे वो समृद्ध किसान थे और उनके प्रभुत्व क्षेत्र में पानीपत और बल्लभ बल्लभगढ़ जैसे महत्वपूर्ण जो शहर थे व्यापारिक केंद्र बन जाते हैं। सूरजमल के राज भी जाट थे, तो सूरजमल के राज में भरतपुर शक्तिशाली राज के रूप में उभरता है। देखिए जब सत्रह सत्रह सौ उनचालीस में जब नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया था, हमला बोला था, उसे लूटा था, तो दिल्ली के जो कई प्रतिष्ठित व्यक्ति थे उन्होंने भरतपुर में ही शरण लिया था। और नादिर शाह के पुत्र जवाहिर शाह, जवाहिर शाह के पास तीस हज़ार सैनिक थे, तीस हज़ार। और उसने बीस हज़ार अन्य सैनिक मराठों के लिए, पंद्रह हज़ार सैनिक सिखों के लिए, और इन सब के बलबूते पर वह मुगलों से लड़ा था। जहाँ भरतपुर का किला काफ़ी हद तक पारंपरिक शैली में बनाया गया था, वहीं दिग, दिग में जाटों ने अंबर और आगरा की शैलियों का समन्वय मतलब मिश्रण करते हुए एक विशाल बाग महल बनवाया था। और शाही वास्तुकला से जिस रूप को पहली बार शाहजहाँ के युग में जोड़ा गया था, दिग की इमारतें उन्हीं रूपों के नमूने के रूप में बनाई गई थी। अब देखिए आपको यहाँ पर एक महल भी दिख रहा है और यह अठारहवीं शताब्दी का दिग का राजमहल समूह है। और इमारत की छत पर मुख्य सभा भवन के जो बांग्ला गुंबद की तरह है, हमने पिछले अध्याय में बांग्ला गुंबद है ना, दो चाला चौचाला के बारे में पढ़ा था। तो यहाँ पर नोट करने वाली बात है, यहाँ पर दिखाया जा रहा है बांग्ला गुंबद को कि आप इसे ध्यान से देखिए। देखिए काफ़ी सुंदर चित्र है, ये महल बांग्ला गुंबद की तरह बनाया गया है। अब चलिए आज हमारे लिए जो अन्यत्र में है वो है फ्रांसीसी क्रांति। तो सत्रह सौ उनासी में, सत्रह सौ उनासी से सत्रह सौ चौरानवे तक यहाँ पर क्रांति होती है, फ्रांसीसी क्रांति। अठारहवीं शताब्दी में भारत की विभिन्न राज्य व्यवस्थाओं में जनसाधारण को अपनी अपनी सरकारों के कार्यों में हिस्सा लेने का अधिकार नहीं रहता है। ठीक है, अठारहवीं शताब्दी में भारत के विभिन्न राज्यों में, यहाँ पर भारत की बात हो रही है, तो सरकार के कार्यों में हिस्सा लेने का अधिकार जनसाधारण को मतलब आम जनता को नहीं था। तो ऐसी स्थिति में पश्चिमी दुनिया में अठारहवीं शताब्दी के आखिरी दशकों तक बनी हुई थी। मतलब यही जो भारत की स्थिति थी वही स्थिति पश्चिमी दुनिया में भी बनी हुई थी। अमेरिकी सत्रह सौ छिहत्तर से सत्रह सौ इक्यासी और फ्रांसीसी क्रांतियों ने इस स्थिति को और साथ-साथ अभिजात वर्ग के सामाजिक और राजनीतिक प्राधिकारियों को चुनौती दी। कैसे दिया इन्होंने? तो फ्रांसीसी क्रांति के दौरान मध्य वर्ग, किसान और शिल्पकारों ने पादरी और अभिजातों के विशेषाधिकारों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। तो इससे आप समझ गए होंगे कि फ्रांस में जो पादरी थे और अभिजात को विशेष अधिकार, जन्मसिद्ध अधिकार मिले हुए थे और ये जो क्रांति हुई उन्हीं के खिलाफ लड़ी गई थी। उनका मानना था कि समाज में किसी भी समूह के जन्मसिद्ध जो अधिकार है वो नहीं होने चाहिए, बल्कि लोगों की सामाजिक स्थिति और योग्यता पर निर्भर करनी चाहिए।
फ्रांसीसी क्रांति के दार्शनिक दार्शनिक जो थे, यह सुझाया कि सभी के लिए समान कानून और समान अवसर होने चाहिए और उनका यह भी मानना था कि सरकार की सत्ता लोगों से बननी चाहिए। जनता को सरकार के कार्यों में भूमिका अदा करने का अधिकार होना चाहिए। तो फ्रांसीसी और अमेरिकी क्रांतियों ने ये जो आंदोलन हुए, उन्होंने धीरे धीरे प्रजाओं को नागरिकों में बदल डाला और नागरिकता, राष्ट्रीय राज्य, लोकतांत्रिक अधिकारों के विचारों ने भारत में भारत में उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम दशकों में जड़ पकड़ लिया। तो इस तरह से जो हमारा अध्याय दस था हिस्ट्री का, आज यहीं पर समाप्त होता है और नेक्स्ट वीडियो में हम इसी के नोट्स को पढ़ेंगे। तब तक आप देखते रहें हमारा यूट्यूब चैनल स्कूल चले। धन्यवाद।